Hello friends, welcome to my channel Tech Adda for success. आज UPSSSSC JE 2016 का एग्ज़ाम हुआ है, तो इस वीडियो में पेपर वन और पेपर टू दोनों का एग्ज़ाम एनालिसिस देखेंगे। पेपर वन कॉमन होता है सभी ब्रांचों के लिए और पेपर टू में अलग-अलग आता है। तो पेपर टू का टेक्निकल का अलग-अलग सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का एनालिसिस देखेंगे और एक्सपेक्टेड CUTOFF के बारे में बात करेंगे ओवरऑल। तो सबसे पहले नॉन टेक्निकल का देखते हैं एग्जाम एनालिसिस। तो नॉन टेक्निकल में हिंदी इजी आया हुआ था, इंग्लिश, जीके और कंप्यूटर मॉडरेट टू टफ था। रीजनिंग मॉडरेट बोल सकते हैं इसको, रीजनिंग का जो सेक्शन आया हुआ था। हिंदी 25 क्वेश्चन था, इंग्लिश 25 क्वेश्चन था, जीके 30 क्वेश्चन था, रीजनिंग सॉरी जीके 35 क्वेश्चन था, रीजनिंग 35 क्वेश्चन था और कंप्यूटर का 30 क्वेश्चन आया हुआ था। तो नॉन टेक्निकल में ओवरऑल 310 से 330 के आसपास आ सकता है नंबर, क्योंकि हिंदी में 20 क्वेश्चन आराम से सही हो जाएगा, इंग्लिश में 18 के आसपास, जीके में भी 35 में मान के चलिए कि 22 से 25 क्वेश्चन आराम से सही हो जाएगा। उसके बाद रीजनिंग में भी 25 के आसपास और कंप्यूटर में 30 क्वेश्चन में से 18 से 20 क्वेश्चन आराम से सही हो जाएगा। तो ओवरऑल 310 से 330 के आसपास क्वेश्चन सही हो सक नंबर आ सकता है नॉन टेक्निकल में 500 में। अब बात करते हैं टेक्निकल के बारे में। मैंने भी एग्ज़ाम दिया है मैकेनिकल से, मैकेनिकल ब्रांच है मेरा। तो टेक्निकल का जो भी पेपर आया हुआ, Mechanical Civil के लड़कों से भी मैंने बात किया, इलेक्ट्रिकल के लड़कों से भी मैंने बात किया, तो सभी लोग बोल रहे थे कि पेपर मॉडरेट टू टफ आया हुआ था टेक्निकल में। और मैं नॉन टेक्निकल का पेपर अपने telegram ग्रुप में डाल दिया हूँ, तो आप लोग डाउनलोड करके देख लीजिएगा। और टेक्निकल का पेपर जो है उसको आज या कल में telegram ग्रुप में डाल दूँगा सभी ब्रांच का, तो जो लोग एग्ज़ाम नहीं दिए हैं या दिए हैं वहाँ से डाउनलोड करके देख लीजिएगा।
टेक्निकल में अजीब टाइप का क्वेश्चन पूछ रखा था, टाइम टेकन वाला क्वेश्चन था, न्यूमेरिकल भी था। 120 मिनट में 125 क्वेश्चन दे रखा था टेक्निकल में। बहुत कैंडिडेट का टाइम भी कम पड़ गया था, क्योंकि जैसे चार ऑप्शन दिया हुआ था उस उसमें पूछ दिया था कौन सा ऑप्शन सही है कौन सा गलत है, इसके बारे में ऐसे टाइप का भी क्वेश्चन था। उसके बाद न्यूमेरिकल था क्वेश्चन, न्यूमेरिकल में भी टाइम टेकन टाइम लग रहा था। उसके बाद मिलान वाला क्वेश्चन भी था, तो एक तरह से मॉडरेट टू टफ था सभी ब्रांच का पेपर टेक्निकल का। अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड कटऑफ कितना जा सकता है। सबसे पहले Mechanical और इलेक्ट्रिकल के बारे में बात करते हैं। देखिए टोटल चार सौ छियासी पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई थी और उसके बाद इसमें 103 पोस्ट कम कर दिया गया था सिविल ब्रांच से, तो टोटल तीन सौ छियासी तिरासी पोस्ट बचा हुआ था। तो तीन सौ तिरासी में तीन सौ चालीस पोस्ट के आसपास सिविल का था और Mechanical और इलेक्ट्रिकल मिला के टोटल शायद छियालीस पोस्ट के आसपास था। तो सीट कम था Mechanical इलेक्ट्रिकल में, इसकी वजह से कट ऑफ हाई ही जाएगा। अनरिजर्व का मान के चलिए कि 680 से 700 के आसपास जा सकता है कट ऑफ। टेक्निकल और नॉन टेक्निकल मिला के 1000 नंबर का टोटल पेपर था। ओबीसी का 670 से 680, एससी एसटी का 630 के आसपास और ईडब्ल्यूएस का सीट होगा इसमें, तो ईडब्ल्यूएस का मान के चलिए कि 650 के आसपास कटअप जा सकता है। अब बात करते हैं सिविल के बारे में, क्योंकि सिविल में सीट ज़्यादा है 340 के आसपास। और हाँ, एक और बात है, इस ये 2016 की वैकेंसी थी, फिर भी 50% के आसपास बच्चे प्रेजेंट थे एग्ज़ाम में। समझ सकते हैं कितनी बेरोज़गारी है कि 2016 से कैंडिडेट बैठे हुए हैं इसी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। बहुत सारे कैंडिडेट तैयारी भी कर रहे थे UPSSSC JE की। अभी 2018 का एग्ज़ाम भी, जहाँ तक जेई 2018 में जो वैकेंसी आई हुई थी उसका एग्ज़ाम भी मान के चलिए जनवरी में होने का चांस है। ज़्यादातर चांस है कि सो सोलह जनवरी को हो या तीस जनवरी को हो सकता है। तो सिविल का एक्सपेक्टेड कटऑफ अनरिजर्व के लिए 650 के आसपास जा सकता है, प्लस माइनस पंद्रह मान के चलिएगा।
ओबीसी का 630 से 650, एससी एसटी का 600 के आसपास और ईडब्ल्यूएस का 630 के आसपास मान के चलिए। Thanks friend, आप लोग मेरे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा और इसका आंसर की एक सप्ताह से पंद्रह दिन के बाद आ सकता है।